हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Rawat Choudhary, Yash homeopathic centre Jodhpur से। फ्रेंड्स, जैसी सर्दियां शुरू हुई है, थोड़ा सा मौसम बदला हुआ है, एक कॉमन प्रॉब्लम जिसके साथ क्लिनिक में पेशेंट आने लगे हैं कि सर Scalp में Itching हो रही है, सिर में खुजली हो रही है। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है हालांकि जिसके लिए पूरे साल भर ही पेशेंट्स आते हैं, लेकिन मेनली जब भी कोई सीजनल चेंज हुआ है, जैसे अचानक कोई बारिश का मौसम आया है, अचानक सर्दी का मौसम आया, तो इन दो सीजन के अंदर जो है इची Scalp यानी सिर में खुजली के केसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अगर आपको इची Scalp होता है तो उसके कारण हर टाइम जो है आप जहाँ भी बैठे हैं आपका ध्यान हमेशा Scalp में रहता है, खुजली सी बनी रहती है। और कई बार आप कोई काम भी कर रहे हैं, ऑफिस में बैठे हैं या दूसरी जगह बैठे हैं, तो भी बार बार आपको खुजली करनी पड़ती है, जिसके कारण आपको अच्छा नहीं लगता। और बहुत से लोगों को इतना ज़्यादा Scalp में इच होता है कि उसके कारण उनको हेयर लॉस भी होने लगता है। तो सबसे पहले इसके कारणों को हम समझ लेते हैं कि आखिर ये होता क्यों है। देखिए, कारण की बात करें तो एक तो ये कि इसका एक बड़ा कारण जो देखने को मिलता है वो डैंड्रफ। डैंड्रफ, इसको आप सेबोरिक डर्मेटाइटिस भी इसका एक बड़ा कारण है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस और डैंड्रफ थोड़ा मिलती जुलती दोनों बीमारियां हैं, इसके लिए अलग से मेरा वीडियो बना हुआ है, और जिसको हिंदी में हम कह देते हैं रूसी या खोरा होना। इसी तरह से आपको Scalp से रिलेटेड दूसरे केसेज भी हो सकते हैं, जैसे आपको Scalp सोराइसिस हो सकता है, यानी आपके जो सिर है वहाँ पर जो है अगर आपको सोराइसिस हो गया है, कई बार आपको फोलिकुलाइटिस हो सकता है, यानी बालों की जड़ों के अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया, तो इस तरह की कोई मेडिकल कंडीशन हो सकती है जिसके कारण आपको ये हो सकता है। इसी तरह से काफ़ी लोगों के अंदर देखा गया कि उनके सिर में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, तो जो एक्सेस ऑफ स्वेटिंग है उसके कारण भी आपको Itching हो सकती है। और कई बार होता है कुछ लोगों की स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई होती है, वहीं कुछ लोगों की जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ऑयली होती है, तो ऐसे के कारण भी आपके साथ ऐसा हो सकता है। और कई बार जो है काफ़ी लोग जो है बहुत ज़्यादा हेलमेट यूज़ करते हैं या लंबे समय तक कैप पहनते हैं, तो उसके कारण भी उनको ऐसा देखने को मिलता है। और जब भी वेदर चेंज हो रहा होता है, पर्टिकुलरली विंटर के अंदर या बारिश के मौसम के अंदर, तो उस टाइम भी जो है आपको सिर के अंदर खुजली की शिकायत देखने को मिल सकती है। अगर आप शैम्पू कोई ऐसा यूज़ कर रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा केमिकल कंटेंट है, जिसमें केमिकल बहुत ज़्यादा है, तो उसके कारण हो सकता है। या आप ऐसा केमिकल बेस्ड शैम्पू है बहुत ज़्यादा ले रहे हैं या उसको बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ कर रहे हैं, या आपने जब शैम्पू लगाया उसके बाद आप प्रॉपरली जो है वापस उसको वॉश नहीं कर पा रहे, तो उसके कारण भी आपको ऐसा हो सकता है। और इसी के साथ में कुछ लोग जो है अपने सिर को जो है रेगुलर ऑयल नहीं करते हैं, तो प्रॉपर अगर आप ऑयलिंग नहीं कर रहे हैं तो उससे भी आपके सिर के अंदर जो है ड्राइनेस होने लगती है और आपको इची Scalp होने लगता है। काफ़ी लोग जो है जब उनके बाल सफ़ेद होने लगते हैं तो कोई तरह के हेयर डाई यूज़ करते हैं, बहुत ही कॉमन ट्रेंड है। तो काफ़ी लोगों में ये देखा गया कि जब वो डाई यूज़ करते हैं या पर कई बार अपनी डाई चेंज करते हैं तो उसके कारण भी जो है उस डाई से एज ए रिएक्शन उनको बॉडी को सूट नहीं होता और उसके कारण भी उनको इची Scalp हो सकता है। इसी के साथ में एक चीज़ आप और ज़रूर देखें कि अगर पहले कभी आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी और रिसेंटली अगर आपने अपना कोई ऑयल चेंज किया है, शैम्पू चेंज किया है, या आप अपना हेयर डाई चेंज की है, या आपने कोई तरह का हेयर treatment लिया है और उस और उसके बाद में अगर आपको ऐसा होने लगा है तो आप तुरंत जो है उसको वापस चेंज कर दें, क्योंकि वो एक तरह की रिएक्शन है।
एलर्जिक रिएक्शन आप कह सकते हैं जो आपकी बॉडी को सूट नहीं कर रहा है, तो ऑयल शैम्पू जो भी है आप उसको वापस अपना पहले वाले पे शिफ्ट हो जाए, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। कई बार ये भी देखने को मिलता है कि अगर आप लंबे समय से बीमार हैं, कोई तरह की ऐसी डिजीज होगी जिसमें लंबे समय तक आप बीमार रहे, तो उसके कारण आपकी बॉडी में वीकनेस आने लगती है, प्रोटीन्स की कमी होने लगती है, विटामिन बी ट्वेल्व की जो है डिफिशियंसी होने लगती है, या कुछ मेडिसिन ऐसी होती है जो लंबे समय तक लेते हैं तो उससे हमारी स्किन में ड्राइनेस आने लगती है। एज ए साइड इफेक्ट उसमें भी आपको हेयर लॉस या आपको जो है स्कैल्पिस देखने को मिल सकता है। वो लोग जो पानी बहुत कम पीते हैं तो नेचुरली जो है उनकी बॉडी डिहाइड्रेट होने लगती है और उससे भी आपको ड्राई स्किन होके और Itching होने लगती है। अब अब इसको ठीक कैसे करें? देखिए, ठीक करने की बात करें तो थोड़ा सा तो हमें कुछ चेंजेस अपनी लाइफ स्टाइल में ध्यान रखने होंगे कि सबसे पहली बात तो अगर आप एक मेल हैं, अगर एक पुरुष हैं, तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप डेली अपने हेयर्स को प्रॉपरली वॉश करें। आजकल देखने को मिलता है कि काफ़ी जो लड़के आते हैं यंग एज ग्रुप के, जो काफ़ी लंबे लंबे बाल रख के भी आते हैं, क्योंकि ये भी काफ़ी लोगों को अच्छा लगता है कि सर हम लंबे बाल रख रहे हैं। तो ऐसे बॉयज जो लंबे बाल रख रहे हैं उनमें देखा गया कि वो भी अपने बालों को डेली वॉश नहीं करते, जैसा कि गर्ल्स जो है ज़्यादातर केस में नहीं करती लंबे बालों के अंदर। तो ऐसे लोगों के अंदर भी ये देखने को मिलता है। तो अगर मेल्स के लिए मैं कहूँगा कि आप अपने बालों को छोटे रखें, प्रॉपरली ट्रिम रखें और डेली आप उनको वॉश जरूर करें, क्योंकि आपका सनलाइट से एक्सपोजर ज़्यादा है, ट्रेवलिंग ज़्यादा है, आप बाहर घूमते हैं तो धूल मिट्टी डस्ट पोल्यूशन से एक्सपोजर ज़्यादा है, तो आप कोशिश करें कि प्रॉपरली जो है डेली अपने बालों को आप प्रॉपरली वॉश करें। और फीमेल्स के लिए ये है कि अगर गर्मियों का मौसम है तो आप देखें कि सप्ते में कम से कम तीन बार अपने बालों को आप प्रॉपरली आपको जो है वॉश करें। और अगर आपके बाल ऑयली हैं तब तो आपको जरूरत है कि बालों को डेली आपको क्लीन करने की जरूरत है, अदरवाइज आपके Scalp में Itching की प्रॉब्लम होगी। और आप शैम्पू जो भी यूज़ करते हैं तो उसमें आप देखें केमिकल बेस्ड शैम्पू नहीं हो, जितना आप जो है जेंटल शैम्पू यूज़ करेंगे, कोई आप होम्योपैथी के अंदर भी बहुत अच्छे अच्छे शैम्पू आते हैं जो आप अपने आसपास में डॉक्टर हैं उनसे मिलकर खरीद सकते हैं। तो होम्योपैथी के अंदर भी मतलब ऐसे शैम्पू आ रहे हैं, या आप दूसरे आयुर्वेदिक कोई प्रिपरेशन के शैम्पू ले सकते हैं, या कोई दूसरा जेंटल शैम्पू जो भी अगर आप यूज़ करते हैं उसको यूज़ करें, बट उसमें केमिकल जितना नहीं होगा उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। अब हम मेडिसिन की बात करें तो अगर कोई डिजीज़ है, जैसा अभी हमने बात की कि मान लीजिए कि आपको अगर कोई डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, सेबोरिया की प्रॉब्लम है, इसी तरह से Scalp सोरेसिस है या फोलिकुलाइटिस है, या और तरह से आपको कोई जो है स्किन की डिजीज़ है, उसके कारण ऐसा है, तब तो उसको बिल्कुल सिस्टम से आपको treatment लेने की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक रूट कॉज ठीक नहीं होगा तो Itching कैसे ठीक होगा। और रूटीन में जो है अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको आप अपने डॉक्टर से जाके मिलें। डेफिनेटली इसके अंदर होम्योपैथी के अंदर बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमने देखे। और मेडिसिन की बात होती है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ बेस्ट वो treatment है जो आप अपने डॉक्टर से मिलके लेते हो। बट आपके नॉलेज के लिए कुछ मेडिसिन अगर मैं आपके साथ शेयर करूं तो ऐसे के अंदर देखा गया कि सल्फर एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। स्किन में जहां भी Itching है, कोई डिस्कम्फर्ट है, तो वहां पे सल्फर को सबसे पहले होम्योपैथी में यूज किया जाता है। सल्फर को इसमें आप थोड़ा सा लोअर पोटेंसी में यूज करें, सिक्स सी एच आपके लिए बेस्ट रहेगा। सिक्स सी एच को आप जो है दिन में एक बार सुबह सुबह लें। सल्फर बेस्ट मॉर्निंग टाइम में वर्क करती है, इसलिए एडवाइस किया जाता है कि सल्फर को मॉर्निंग आवर्स में लिया जाए। तो सल्फर सिक्स सी एच की एक डोज आपको डेली मॉर्निंग के अंदर लेनी चाहिए। और सिक्स सी एच थोड़ा सा कई बार मिलने में दिक्कत होती है, तो ऐसे में थर्टी पोटेंसी को यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करें तो काली सल्फ इसके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और काली सल्फ को थर्टी पोटेंसी में जो है सुबह शाम दिन में दो बार यूज किया जा सकता है।
नेक्स्ट मेडिसिन आर्सेनिक एल्बम इसके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और आर्सेनिक एल्बम को थर्टी पोटेंसी में दिन में दो बार यूज कर सकते हैं। और लास्ट हम बात करें तो ओलियंडर इसके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और ओलियंडर को थर्टी पोटेंसी में सुबह शाम यूज किया जा सकता है। तो ये कुछ मेडिसिन है जो मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर अगर आपको इची Scalp है रूटीन में थी उसको आपको ठीक करने में मदद करने वाली है। और अगर पर्टिकुलर जैसे अलग से कोई डिजीज हमने बात की तो उसको प्रॉपरली आपको दूसरा treatment की जरूरत है। इसी के साथ में जरूरी है कि सिर पर कोई ऑयल है वो भी आप अप्लाई करें। तो जिन लोगों को डैंड्रफ रहता है या ड्राई है तो उसके लिए एक आपके लिए मैं बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। इसके अंदर हमें तीन मदर टिंचर को यूज़ करने की जरूरत होती है। सबसे पहला मदर टिंचर है अजार्डिका इंडिका। अजार्डिका इंडिका ये नीम से बनने वाली एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, तो आपको अजार्डिका इंडिका लेना है। सेकंड आपको लेना है कुचलेरिया आर्मीरेसा मदर टिंचर और थर्ड लेना है सियोनेंथस। तो ये जो तीनों मदर टिंचर है इनको इक्वल क्वांटिटी में मिक्स करना है। मान लीजिए हमने टेन एम एल जो है अजार्डिका इंडिका ले लिया, टेन एम एल हमने कुचलेरिया आर्मीरेसिया ले लिया और टेन एम एल हमने सियोनेंथस ले लिया। इन तीनों के टेन टेन एम एल आपको मिक्स कर लेने और ये जो थर्टी एम एल आपके पास कॉम्बिनेशन बनेगा इसको almost hundred M L mustard oil यानी सरसों के तेल में आप मिक्स कर दीजिए। और जब आप इसको मिक्स कर लोगे उसके बाद जो है आप इसको रोज़ दिन में एक बार अप्लाई करें। इसको कम से कम पाँच से छः घंटे आप इसको रखने की कोशिश करें। ज़्यादा अच्छा है जब आप नाइट में सोने जा रहे हैं उस टाइम इसको लगा सकते हैं और मॉर्निंग में वापस जो है आप शैम्पू कर सकते हैं। तो इस तरह से जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो देखेंगे कि धीरे धीरे आपको जो सिर की रूसी है इसमें आप within ten to fifteen days ही देखेंगे कि आपको चेंजेस आने लगा है और महीने भर के अंदर बहुत अच्छा आपको सुधार देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में कोशिश की है कि आपके साथ में बेस्ट अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं जिसको मैंने मेरी क्लिनिक पे यूज़ किया है और ज़्यादातर केसेस के अंदर हमें इससे बहुत अच्छी सक्सेस मिली है। इसी तरह से अगर आप इस YouTube Channel पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर करें, bell icon जरूर दबा लें जिससे मैं वापस ऐसा ही कोई नॉलेजेबल वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दूसरे फ्रेंड्स और दूसरे सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके। Thank you.